मेरे साथ जुड़े हुए कैसा चल रहा है दीपक रंजन जी चुनाओ वहां पर तो आपके यहां तो मुरादाबाद और रामपूर में अंतिम वक्त तक भी आप गुडबाजी नहीं रोक पाएं जो आपकी अपनी खुद की सीट थी कारण देखिए विजेस जी कहीं कोई दि रहे तो आप अगर सांसत की बात हो रही है तो सांसत उनके जीते हुए चुने हुए सांसत जनता के द्वारा चुने सांसत है लेकिन रास्ट याजिए शुनको मंत से कहा कि मैंने टिकटिंगा नहीं कट आता बाद में आपने देखा होगा जो पत्र पत्र यहां से गया था बसके दो मैट पे पहुंचा जिसको स्टेशन साब ने भी क्लियर गया मैं यह कहना चाहता हूं बजेश जी कि आपने अपनी ग्राउंड सर्वे रिपोर्ट जो है आपने वहां पर कराई होगी पस्चीम से लेकर के मैं समझता हूं पूरे हिंदुस्ता मैं आपको क्लियर कर देना चाहता हूं विजेश जी चीज को कि अगर भारतियंदा पार्टी के 10 साल के काम से अगर जंता हिंदुस्तान की देवतूले जंता का संतूस्ट होती तो आज चट्टी चोर आये और गली कूचे में जाकर कर चला रही होती और भारतियंदा तेरी खैर नहीं और जो पंचैते हो रही है मैं समस्ता हूं कि देखिए धन सकती जरूर इनके साथ है यही बात दोहां भी करें कि अखिलेश जी से बाहर नहीं और रुची वीरा की खैर नहीं ऐसा देखिए नहीं आप देखिएगा चारतारी को पढ़नाम आएंगा उसमें साथ सरकार के आप दिखाओ कि यहैं आजम खांकी चिठी जेल से चिठी तक नहीं लिखिए उनको जो देखिए उसे पासॉण करना ता उनने मैसेट पासवान करती है और आपे कहीं पर जो है कहीं विरूद कर रहे हो यह रामपूर में जो हमारे केंडिये ने समाज वाधि बड़े बुद्ध्धिवी कंडिट है जो जिनों ने अधर्णिये शिद्धे अबुल कराम साब को जिनों ने नमाज अधा कराई तो इनका पारलियमेंट में परने पीजी अबुल कराम साब निकाले अचानक से बिल्कुल सही चीज है जब इनकी सरकार आई थी उस चाइम इनके साथ जन शक्ती थी लेकिन फिर वो जन सक्ती के साथ जब अभी तो आरेलडी और उन्होंने हाथ मिला लिया आपके दोस्त हैं ये कैसा हाथ मिलाना है कि साहरणपूर से वो नदारत है और अभी आप नहीं दिखा आपके उसमें चला है एक्सपर कि किस तरीके साहरणपूर में आरेलडी के लोग जो है वहां पर चुनाओ पर चार कर रहे थे और बीजेबी के लोग ने दोड़ा-दोड़ा करके माना तो गलत काम करें तो यह कौन सकट बदन उतर प्रदेश में कांग्रेस कमेटी के प्रवक्ता हैं मेरे साथ प्रव्डेश अे प्रवक्ता प्रवक्ता बार्वक्ता हैं